important mcq को कवर करने जा रहे हैं, तो वीडियो को आप जरूर पूरा देखिएगा। इससे पहले अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से पदार्थ है, ठीक है, निम्न में से कौन पदार्थ है? ऑप्शन है शीत, स्नेह, वायु या फिर घृणा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा वायु, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैसों में विसरण का एक उदाहरण है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, चारों ऑप्शन क्या क्या है? इत्र के सुगंध का हवा में फैलना, स्याही का पूरे पानी में फैलना, कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को पानी में डालना, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा इत्र के सुगंध का हवा में फैलना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस का द्रव में परिवर्तन कहलाता है। गैस का द्रव में परिवर्तन क्या कहलाता है? गैसीकरण या फिर ऊर्ध्वपातन, संघनन या फिर जमना। इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा संघनन। गैस का द्रव में परिवर्तन संघनन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका घनत्व सबसे अधिक होता है? ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा। इस पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्न में से किसका घनत्व सबसे अधिक होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ठोस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है? ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गैस। नेक्स्ट है, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है? ठोस की या फिर द्रव की, गैस की या फिर इनमें से नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठोस की। ठोस, ठोस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ की किस अवस्था में अंतराणुक बल प्रबलतम होता है? ऑप्शन है ठोस या फिर द्रव, गैस या फिर इनमें कोई नहीं। तो पदार्थ की किस अवस्था में अंतराणुक बल प्रबलतम होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ठोस की। ठोस पदार्थ, पदार्थ की जो अवस्था होती है उसमें अंतराणुक बल प्रबलतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में किसमें कणों की अधिकतम गति होती है? ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस या फिर इनमें कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें कणों की अधिकतम गति होती है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा गैस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल का क्वथनांक है जीरो डिग्री सेल्सियस या फिर सौ डिग्री या फिर दो सौ तिहत्तर डिग्री या फिर तीन सौ तिहत्तर डिग्री। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ डिग्री सेल्सियस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल का क्वथनांक होता है। शुद्ध जल का क्वथनांक क्या होता है? एक सौ तिहत्तर केल्विन या फिर दो सौ तिहत्तर या फिर तीन सौ तिहत्तर या फिर इनमें से कोई नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर केल्विन। ठीक है दोस्तों, यह था इम्पोर्टेंट टेन एमसीक्यू जो कि मैंने आपको बताया। कैसा लगा आपको ये वीडियो? मैं आशा करता हूँ कि अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार का एमसीक्यू, इम्पोर्टेंट एमसीक्यू जानने के लिए, आंसर जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए थैंक यू।